नमस्कार दोस्तों, Welcome back to Civil Outlook. तो आज हम को कर देवारे हैं, कंटूर के Top 10 Questions, ये सिरीज जो चल रही है हमारी UP SSC-JE वारे बच्चों के लिए चल रही है, लेकिन other exam जैसे की DF, CCIL और SSC-JE जैसे exam के लिए अगर prepare करने हैं बच्चे तो इस सिरीज को join कर सकते हैं, क्योंकि syllabus में अगर बच्चन से लिए जो important facts है, important data है, उससे को भी हम लोग इसमें include करेंगे, तो चली बढ़ते हैं, और अगर वीडियो अच्छे लिए तो वीडियो को लाइक जून करना आप लोगो, जितने आप लोग लाइक करोगे और कमेंट करके बताओगे कि आपको कॉंसे topic की demand है में तो वीडियो कराऊंगा, और जितने जदा आप लोग लाइक करोगे, उतने जदा में वीडियो आप लोग लिए देखिया हूँगा, तो चली लोग पहला कुछन देखते हैं, the best method of interpolation of contours, देखें, अगर मैं contour की बात कर देता हूँ, if I talk about the contour, तो उसमें दो method होते हैं, एक उता direct, एक उता indirect, एक उता indirect. वहाद हो इंडाइक्त में अमिझाेक्ट कि तो इन दोनों में कौम सा काम आता audience का आ टेखुलेशन का यह यह यूज़ करते हैं। इक पंड्प, बडुज है एक क्रॉस सेक्षिन करता है, कि वी लॉम्लों के का ओ कॉस सेक्षिन होता है एक होता है आपका geographic एक होता है estimation इंटर पोलेशन करने के तीन तरीके अब इसमें से बोल रहा है best method कौन सा तो best होता अपना यह arithmetic method अपना best होता है अगर पूछे का interpolation का इसमें से कौन सा method तो यह तीन के रिलावज होगा वह नहीं होगा तो best method पूछा है तो arithmetic होता है और arithmetic क्या करते है calculation करते हैं तो यहां पर arithmetic कहीं देखने रहा लेगी जो computation है वह ही arithmetic method का दूसरा नाम है तो इस वे से इस concept क्या होगा option number C क्यूंकि best method पूछा है तो best में estimation तो हो नहीं सकता है ना estimation तो हमको पता estimation नहीं है तो all of these automatic cut हो जाता है ग्राफिकल भी नहीं है तो बचा क्या C computation okay तो आंसर क्या होगा इसका option number C अगला question लेखते है which of the following method control is most suitable for hillitale है एक contouring कब करते हैं अगर contouring के अगर बात तरहूं तो labeling के बाद contouring करते हैं तो पहले हमको labeling करने पड़ेगी इसका मतलब और labeling हम लोग करते हैं कि लेखने हम कैसे area पर आफे एक लाटर राओंस प्लाइड नउक्ट अगरों को इस्ट्रूमेन रखने में दिकतना है लेकिन पहाड़ी की बात करते हैं पहाड़ी की reading यह जीज़ करते हैं हम नभी यूज़ करते हैं तैको मीटाउट आपका reading निकाल सककते हैं ये अपर labeling के लिए बुल दे, तो tachometer is the right answer, अब बात आगी tachometer की बिए, हैना बात आगी tachometer, तो tachometer की लिज़ करते है हमको analytical lens, का हमसा lens? analytical lens, विए analytical lens कैंसा होता है, वो तब plano convex होता है, इसके बीच में लगता है, डाइक्सांग और अब्जेक्ट लेंस के बीच लेंस के लगता है, इसके लिए जो multiplying constant है, k के वे जो 100 होती है, additive constant c के वे जिरो होती है, इसके इसके जो formula बनता है, आपका d is equal to 100s बनता है, क्योंकि d का formula होता है, ks plus c यह 0 हो जाता है, यह 100 बजता तो 100s आता है, अब जो intersecting angle होता है, इसको beta बोलते हैं, उसकी value होती है, 0.573 degree, यह बात मैंने पहले ही बता दिया है, लेकिन आप लोग को बार-बार reverse करते हैं रहना ज़रू है, जिससे आप लोग ध्यान ना भूले इन चीज़ें को, तो यह बहुत आदे important question है कि analytical lens जो होता है, उसमें कौन सा lens होता है, तो plane और convex होता है, तो इसका answer क्या होगा, option number D, अगला question देखते हैं लोग, the direction of steepest slope on control है, देखिए, अगर steep की बात कर दे, इस्टिक slope की बात कर दे, तो close control बनेगे, close control यानि control में पास पास बनेगे, ठीक है, gentle की बात कर दे, तो closer थोड़ा दूर, यानि distinct, थोड़ा दूर, distant control, अगर आपके flat area की बात कर दे, flat एक्दम flat, तो अपना uniformly बनेगे, uniform यानि बराबर distance पर, uniform यानि equal distance पर, equal distance पर, यानि बहुत दूर टूर बनेगे, अगर steep slope की बात कर दे, तो steep slope किस में बनती पहाड़ी में बनती, कैसे बनती बहुत बनती बहुत बहुत ज़ए उठान होना, अगर मैं इसका यहां से contouring हो यह वाली point की तो यहां पर draw होगा, ऐसे करके कुछ देखो, यह draw होगा, इससे यहां पर loop, तो यह देखो, यह draw होगा, तो यह आपसमें बहुत पास-पास होते हैं, इसमें से strip slope बहुते हैं, और धार रखना, जब भी strip slope की बात कर देगा, तो अपना किस की बात करेगा, ridge की बात करेगा, ridge की बात करेगा, खेंना, ridge जो होता है, वो अपना ऐसे बनता है, इस step, यह तो ridge है, और जो valley होती है, वो step ही बनती है, आपकी ऐसे, तो ridge और valley दोनों ही contour को कितने angle पर cut करते हैं, भी, perpendicular यानिकी 90 degree पर cut करते हैं, तो वह ही question पूछ अगर steep slope की बात कर दी तो उसने ridge या फिल वैली की बात कर दी और ridge या हिल की किसमें कितने एंगल पर काटता भी कंटूर इसको 90 डिग्री तो यह बोल रहा है अलोंग आने की 0 डिग्री हो गया तो गलत है दी बोला है एड एंगल ऑ 45 डिग्री टू था कंटूर तो यह भी गलता है सी बोला है एड राइंगल टू था कंटूर तो अप्चिन नमर क्या हो गया ऑप्चिन नमर सी ही ता राइट अंसर ऑगे चलो अगला कुशन देखते हैं लोग दर रिप्रेजेंटेशन जनली टोपो ग्राफिया वा वेडी ड्रेट्टेरिन लेट यहांग एसा वारा पोई भी एडिया फ्लैट है ऑबड़ खाबड़ यह हो जागा ऐसे करें इस पॉसिबल ओनली देखिए अगर इसमोल इंटर्विल लेते हैं ब्रोगन टूर एट स्मॉल इंटर्विल हैं यह ट्राइग करत तो उसमें क्या कंट्रू बहुत पास-पास होते हैं ऐसे करके क्लूल तो उसमें क्या चाहते हैं उसमें चाहते हैं उसमें चाहते हैं इंटर्वेल हमारा थोड़ा क्या है बड़ा रहे ठीक है तो फ्लैट के लिए इंटर्वेल क्या होगा मेरा छोटा होगा तो आंसर क्या क्या होता या अफिर इस्टीप स्लोप की बात कर दी होती तो उस केस में जो मेरा आंसर होता वो लाड़ होता ना उस केस में मेरा आंसर ग्लाज होता तो यहां पांसर क्या होगी option हम अब भी चलो अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन क्या कहता है for more precision prediction of the terrain relief the control interval should be अगला कोशन देखते हैं लोग बीचल तो following represent either hill or pond अगर hill की बात कर दो हिल याली पहाड़ी ऐसे और pond की बात कर दो तो ऐसे जो value होती है उसमें पानी बर जाएगा तो वो pond हो जाएगा तो ऐसे बात कर दू तो यह ऐसे इस तरह के सब्सक्राइब बनाते हैं यह इस तरह के सब्सक्राइब डिफ्टेंस यह रहता है कि यह इस तरह इस तरह इंकी होता है और यह अंदर की इंकी होता है यह में अंतर है तो क्या बोल रहा है country having concentrated circle to answer a camera right answer है close the space control तो भई यह भी है distinct नहीं है parallel नहीं है जो right answer है क्या option number a closely space वो तो depend करेगा आपका कि हम लोग कितना उसमें interval लेकितना spacing है है अना लेकिन अगर बात करें दोनों की तो by default जो circle होते हैं की concentrated circle होते हैं तो आंसर क्या हो गया option number a अगला question देखते हैं which method of controlling चलो यह तो मेरे क्या रिपीट हो गया है question बहुत repeat हो जाते हैं में time नहीं में जाख videos check अपनी ppt check करने का तो इसमें आंसर क्या हो गया option number आपका डी हो गया पर है ना एक गलाते हैं यहां पर डी ही इसका right answer है क्योंकि जब भी हिल की बात आएगी तो इस condition में लोग ट्राइकोमेटर के use करेंगे cross section method use करते हैं किसी भी long member के लिए long construction के लिए जैसे के rail हो गया क्या कैनाल हो गई और रोड हो गया इनके लिए cross section यूज करते हैं है जैसे labeling में करते हैं अगला question क्या कहता है which of the following feature is shown by the parallel control line जब भी आपका parallel word आ गया तो उसका मतलब समझ लेना कि वह uniform की बात कर रहा है uniform slope की बात कर रहा है कि यूनिफॉर्म स्लोप की बात कर रहा है तो यहां पर answer क्या होगे uniform slope पहले control lines की बात करें तो कौन जे slope होती है uniform slope होती है और अगर close की बात करें तो वह stiff होती है distinct की बात करें तो आपकी gentle होती है तो answer क्या होगे option number D अगला question देखते हैं which of the following lines indicate the presence of ridge ठीक है ridge ऐसे होती है तो क्या होगे U-shape हो गया value होता तो यह हो जाता है ना यह inverted यह हो गया यह हो गया तो ridge की बात करें तो ridge की ऐसे होती है U-shape होती है ना U-shape होती है लेकिन inverted होती है तो यहाँ पर inverted होता तो right answer अच्छा होता लेकिन answer क्या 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 होती है तो answer क्या होगे option number D चलो अगला question देखते है last question है वीडियो का which of the following statement is true हमको true बताना है कौनता सही है option है control lines cross valley at 90 degree जब भी value की बात कर देगा तो value होगा आपका U-shape में ridge की बात कर दे या फिर hill की बात कर दे तो वहाँ inverted U और दोनों ही कितने एंगल पर cut करते है control lines को 90 degree पर तो यह right answer है second बोल रहा है control lines cross ridge ridge या फिर hill बोल दे तो भी right answer नहीं बोल रहा है control lines are widely spaced where ground है steep slope देखे जब इस steep slope की बात आगी है slope की अगर बात करें तो close दी space होता है closely gentle slope की बात कर लेगा तो वहाँ gentle slope की बात कर लेगा तो यहाँ gentle slope की बात कर लेगा जो first and second तो यहाँ पर right answer किया अपना option number D I hope की video आपको अच्छे लागा होगा जितना भी content था जितना भी related करा सकता था हमें अगर आपको फिर भी किसी भी question में कोई भी doubt रह जाता है या फिर किसी भी topic को आप चाहते कि सर्थ इस topic के उपर एक separate video बना दीजे जैसे कि मैं बनाऊंगा भी आपका fundamental lines के उपर तो lecture कैसा लगा आपको comment तो lecture कैसा लगा आपको comment आपको comment करके बताईएगा अगर lecture अच्छा लगा तो video को like कीजिए channel को subscribe कीजिए और साथी साथ video को share कीजिए मिलते है ने अच्छा अच्छा में till then be happy keep learning and don't forget keep smiling PDF चाहिए इसकी तो telecom चैनल से जाके download दा सकते हैं आप link in description में okay